हेलो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि सरकार के द्वारा haryana kaushal rozgar nigam बनाया गया है, जिससे कि सभी Contractual Employees, चाहे वो पार्ट 1 पॉलिसी के अंडर हो चाहे पार्ट 2, उनको इस निगम के द्वारा ही सर्विस पे रखा जाएगा, या फिर जो पहले से सर्विस में हैं वो इस रोज़गार निगम के अंडर ही काम करेंगे। अब इसके लिए सरकार की गाइडलाइन भी आई थी कि उन सभी का डाटा hrms पे अपलोड करना है। hrms पे अपलोड करने के लिए फ़िलहाल जो सर्विस प्रोवाइडर के थ्रू Contractual Employees लगे हुए हैं, सिर्फ उनका ऑप्शन अवेलेबल है। इसके अलावा जो एम्प्लॉय गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट पे या फिर सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट हैं पार्ट 2 पॉलिसी में, तो उनका डाटा अपलोड करने का अभी ऑप्शन प्रोवाइड नहीं करवाया गया है। इसके अलावा आपके ऑफिस में भी लेटर आया होगा, एक haryana kaushal rozgar nigam Ltd ने लेटर जारी किया है कि सभी Contractual Employees का डाटा एक गूगल फॉर्म का लिंक दिया है उन्होंने इस लेटर में, उसके ऊपर अपलोड करना है। उस गूगल फॉर्म का लिंक आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जब आप एड्रेस बार में ये लिंक टाइप करके एंटर करेंगे तो ये गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा हमारे सामने। तो इसमें Contractual Employees का डाटा अपलोड करने के बाद उसको हमें hkrn.gov@gmail.com पर ईमेल भी करना है। Haryana kaushal rozgar nigam की ईमेल आईडी है ये। तो इस गूगल फॉर्म में क्या-क्या ऑप्शन दिए गए हैं और हम Contractual Employees का डाटा कैसे फिल कर सकते हैं वो हम देखते हैं इस वीडियो में। ये फॉर्म ओपन होने के बाद हमें सबसे पहले अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। उसके बाद डीडीओ का नाम, उसका कॉन्टैक्ट नंबर, और अगर कोई दूसरी अल्टरनेट ईमेल आईडी है डीडीओ की, उसको एंटर करने के बाद अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करें। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको अपना डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना है और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें। अब यहाँ पर जो ये पहला सेक्शन है, यहाँ पर सेक्शन 1 में लिख रखा है इसने, इसमें हमें सिर्फ पार्ट 1 एम्प्लॉयज़ की डिटेल्स एंटर करनी है। तो यहाँ पर 10 पोस्ट तक आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। सबसे पहले जो ऑप्शन दिया है उसमें आपको पोस्ट का नाम एंटर करना है, जैसे डाटा एंट्री ऑपरेटर या फिर क्लर्क, जो भी पोस्ट हो आपके डिपार्टमेंट में वो एंटर करें। उसके बाद उसकी मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है, जो भी क्वालिफिकेशन है उसकी 12th है, ग्रेजुएशन है, 10th है, वो एंटर करें। डाटा एंट्री ऑपरेटर क्लर्क की सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट अपॉइंट है, तो जिस सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट वो काम कर रहा है उसी की एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आपके रूल्स में है वही एंटर करें। फ़िलहाल इस पोस्ट पर कितने एम्प्लॉय काम कर रहे हैं वो एंटर करना है आपने। पार्ट 1 के अंडर है ये पहले वाला परफॉर्मा। वैकेंसी कितनी है, अभी कितने और एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पार्ट 1 के तहत इस पोस्ट के लिए, वो एंटर करें। और ये जो एम्प्लॉयज़ आपके यहाँ पर वर्किंग हैं उसके लिए आप सर्विस प्रोवाइडर को कितना सर्विस चार्ज पे करते हो उसकी एंट्री करनी है। तो ये 5 ऑप्शंस हैं। इसमें एक पोस्ट की एंट्री करना मैंडेटरी है, इस पर स्टार लगा हुआ है सब पे। इसके अलावा बाकी जो पोस्ट हैं उनकी एंट्री करना मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आपके डिपार्टमेंट में पोस्ट हैं तो उनको एंटर ज़रूर करें, नहीं तो आपकी इन्फॉर्मेशन गलत हो जाएगी।
और अगर आपके डिपार्टमेंट में पार्ट 1 के तहत कोई भी पोस्ट नहीं है, मीन्स कोई भी वर्किंग एम्प्लॉय नहीं है, तो यहाँ पर आप नील नील करके और लास्ट वाले ऑप्शन में जीरो जीरो एंटर कर दें। इसी तरीके से सभी पोस्ट की एंट्रीज़ करने के बाद, और अगर कोई पोस्ट ना हो तो नील और जीरो की एंट्री करने के बाद इसको नेक्स्ट पे क्लिक करें। ये नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा फिर आपको। जैसे कि ये सर्विस चार्ज पेड है, यहाँ पर अगर आप जीरो की एंट्री नहीं करते, उसकी जगह पे कोई भी अल्फ़ाबेट डालते हैं तो ये लेगा नहीं। यहाँ पर सिर्फ आप नंबर की एंट्री कर सकते हैं। इससे ऊपर जो नंबर ऑफ वैकेंसीज़ है वहाँ पर भी आप सिर्फ डिजिट एंटर कर सकते हैं, यहाँ पर भी कोई अल्फ़ाबेट नहीं लेगा ये। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हम सेकंड सेक्शन में आ जाएंगे। सेकंड सेक्शन में भी इसने पार्ट 1 का ही ऑप्शन दे रखा है और उसी प्रकार से 10 पोस्ट हैं। यहाँ पर जो इन्होंने लेटर डाल रखा है उसमें सेक्शन 2 में पार्ट 2 की लिख रखा है इन्होंने कि सेक्शन 2 में पार्ट 2 की एंट्रीज करनी है, लेकिन यहाँ पे पार्ट 1 ही है। यहाँ पर पार्ट 1 की ही एंट्री करें। अगर आपके ऑफिस में इतनी पोस्ट नहीं है तो जैसा कि मैंने बताया था, यहाँ पर नील क्वालिफिकेशन में जैसे कि पोस्ट नील है तो क्वालिफिकेशन में भी नील करें और नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ में जीरो की एंट्री कर दें। यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज़ और amount paid to service provider का ऑप्शन नहीं है सेकंड पेज पे। तो अगर पार्ट 1 में आपके पास कोई ऐसी पोस्ट हैं जो डायरेक्ट डिपार्टमेंट के कॉन्ट्रैक्ट पे हैं तो आप उनकी एंट्रीज इस पेज पे कर सकते हैं। अगर यहाँ पर भी कुछ नहीं है तो जैसा मैंने बताया था नील नील करके जीरो एंटर करके और फिर नेक्स्ट पेज पे चले जाएं। अब हम सेक्शन 3 में आ चुके हैं। सेक्शन 3 में हमें पार्ट 2 की एंट्री करनी है। यहाँ पर भी 10 कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट की एंट्री कर सकते हैं हम। पार्ट 2 पॉलिसी में वे पोस्ट होती हैं वो एम्प्लॉयज़ जो सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट काम कर रहे हैं डिपार्टमेंट में कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, तो उन सभी की एंट्रीज़ हमें पार्ट 2 में करनी है। यहाँ पर भी सेम प्रोसीजर है, पोस्ट का नाम एंटर करें, उसके बाद उसकी क्वालिफिकेशन, जितने नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ वर्किंग हैं वो एंटर कर दें, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ अगर कोई हैं तो उसको एंटर करें, अदरवाइज़ ज़ीरो ज़ीरो कर दें। फिर service charge paid to contractor या फिर आउटसोर्सिंग एजेंसी को अगर आप कोई सर्विस चार्ज पे कर रहे हैं तो उसकी एंट्री करें, अदरवाइज़ ज़ीरो। इसी तरीके से जितनी भी आपकी पोस्ट हैं उन सभी पोस्ट की एंट्री करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें। ये आपकी 3 सेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं यहाँ तक। उसके बाद सेक्शन 4 में वो उन एम्प्लॉयज़ की एंट्री करनी है जो ना पार्ट 1 के तहत कवर होते हैं और ना पार्ट 2 के तहत, और वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपके डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। यहाँ पर आप उन सभी की एंट्रीज कर सकते हैं जो किसी कोर्ट के ऑर्डर से या फिर किसी और वजह से अभी तक वर्किंग हैं आपके डिपार्टमेंट में। अगर ऐसा कोई एम्प्लॉय नहीं है तो यहाँ भी नील नील की एंट्री कर दें। तो ये सारी एंट्रीज करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें। अब इसमें लास्ट फॉर्म ओपन होगा सेक्शन 5 में। इसमें आपको सभी Part Time Employees की एंट्री करनी है जो पार्ट टाइम स्वीपर वगैरह आपके डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। तो सेम प्रोसेस है, पोस्ट की एंट्री करें, उसके बाद उसकी education qualification, number of contractual employees working, number of vacancies, service charge paid to agency. अगर आपकी इसके अलावा और कोई पार्ट टाइम पोस्ट है तो नीचे वाले ऑप्शन में एंटर कर सकते हैं। सेम हर पांचों सेक्शन में 10-10 पोस्ट की एंट्री करने का ऑप्शन है इसमें।
तो आप इन इस तरीके से सभी पोस्ट की एंट्री कर दें और लास्ट में सेक्शन फाइव के बाद सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा आपको नीचे जाके। तो यहाँ से अपना जो भी डाटा है उसको सबमिट कर दें। आपका जो Contractual Employees की डिटेल्स है वो Haryana Kaushal Rozgar Nigam में पहुँच जाएगी और आपकी इन्फॉर्मेशन सबमिट हो जाएगी। अब यही इन्फॉर्मेशन आपको ईमेल करनी है Haryana Kaushal Rozgar Nigam में। उसके लिए इन्होंने ईमेल प्रोवाइड करवा रखा है H K R N dot G O V at the rate Gmail dot com पर। तो ये जो इन्फॉर्मेशन आप इसमें फिल करेंगे सेम इन्फॉर्मेशन आप ईमेल कर दें। तो ये Haryana Kaushal Rozgar Nigam Ltd के लिए Contractual Employees की डिटेल्स एंटर करने का प्रोसेस था। इसके अलावा अगर आप और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।